गाना गाते वक्त या रियाज करते वक्त तानपूरा और हर्मोनिम कितना सुनना चाहिए ये आप लोगों का एक सवाल रहता है क्योंकि आप जब रियाज करते हैं या गाते हैं तो हर्मोनिम के साथ हम गाया करते हैं या बिना हर्मोनिम के गारें तो भले ही चलो तानपूरा ह और जब ये दोनों चीज़ें नहीं है तो हमारे साथ music जो चल रहा है वो तो आज हम जानेंगे कि जो voice balance है वो कितना होना चाहिए और sound balance है वो कितना होना चाहिए तो पूरा वीडियो देखिए और जानिए कि balance कैसे बनाये जाता है घर बैठे निशुलक संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें रियाज आप एक बहतरीन mobile application जिससे घर बैठे आप हिंदुस्तानी, करनाटक और बॉलिवोड संगीत सीख सकते हैं तो coupon code और link description में आपको मिल जाएगा जिससे कि आपको benefit ये होगा कि SPW के coupon code से 10% आपको discount मिलता है तो इसमें हर प्रकार का संगीत आपको देखने को मिलेगा तो download कीजिए ये application और घर बैठे सीखिए संगीत रियाज आप से कुछ ना किसी से बोलेंगे तनहाई में रोलेंगे आ तनहाई में रोलेंगे कुछ ना किसी से बोलेंगे तनहाई में रोलेंगे बहुत ही खुबसूरत घजल है घुलाम अली साब की और एहमद फरास का लिखा हुआ कलाम है तो आईए शुरू करते हैं हमारे जो टॉपिक है जिसके बारे मैं मैंने आभी आपको बताया कि कितना होना चाहिए तानपूरा कितना सुनना चाहिए और हार्मोनियम कितना सुनना चाहिए कितना बजाना चाहिए देखिए जाहिर बात है हमारी जो गाईकी है वो powerful होनी चाहिए तो पहले मैं ये बता देता हूँ कि आपके control में जब आप present करते हैं तब ये instruments कितने होने चाहिए जाहिर बात है कि king subject जो है वो गाईकी होता है मैं इसका मतलब यह नहीं कहा रहा हूँ I am not demeaning any subject मैं ये नहीं कहा रहा हूँ कि वादन low होता है dance low होता है नहीं सबका अपना equal importance होती है बढ़ हम जानते हैं जब एक performance में अगर singer गा रहा है तो वहाँ king कौन है singer ये चलो king ना कहकर हम ये कह सकते हैं कि उसको सुनने आए हैं लोग तो उसका sound but of course थोड़ा तो उचा होना ही चाहिए बाख की instruments के बनिजबत अगर तबला loud बज रहा है और आपको singer की आवज नहीं हा रही है आप बस ये कहते हैं कि equal होना चाहिए भया equal नहीं कर सकते हैं तबला का sound quality अलग है singing sound quality अलग है तो अगर तबला भी same pitch पे कर दिया तो आपको singer की आवाज नहीं है आई की harmonium, Congo, धोलक, संतूर, वाइलन जो भी instrument साथ बज रहा है उसका sound जो है singing से हलका हलका नीचे ही होता है तब ही वो balance बनता है singing खिलके आती है सामने तो मतलब नियम है अगर तबला भी बज रहा है तो साथ में अगर harmonium संगत हो रही है तो but of course harmonium संगत भी loud थोड़ी होगी वो भी कम ही होगी जाहिर बात है यह तो कुछ common sense की बात है तो यह तो आपको खयाल रखना होता है कि balance जो है ऐसा रहे हमेशा जो mixing है sound की आप इस प्रकार से करें second thing आते हैं तानपूरा और harmonium की सुनने पर तो एक चीज है जो मैंने भी अपने गुरुजी से सीखी है और समझी है कि जादा तानपूरा या जादा harmonium सुनने से आदमी बेसुरा हो जाता है ऐसा क्यों कहते हैं वो क्योंकि हमें आदत लग जाती है बैसाखी की है ना अच्छे भले चंगे हमारे पाउं हो दिये गए है तब भी अगर हम सहरा ले लेके चलें तो फिर हम अपने बल पे खड़ा होना कभी नहीं सीखेंगे क्योंकि हमें हमेशा आदत रहेगी कि अरे यार इसके बल चल लेते हैं असान रहता है हार्मोनियम के साथ जब आप गाते हैं तो आपका खरज हो या तार हो आपको लगता है बड़ा अच्छा लग रहा है मैंने ये चीज़ भी अबसर करी मैंने उनको कहा है गुरुजी को कि गुरुजी जब पांदपूरे पर गाते है तो खरज के सुर ऐसा लगता है कि वो दम नहीं आ रहा है और जब हर्मोनियम पर लगते हैं तो एक दम पूरा आजाता है अच्छे से तो ऐसा क्यों होता है बिकोज ये एक helping instrument है ये आपकी आवाज को support करता है तो आपको लगता है कि आपका वो सुर लग रहा है बट अक्चुली में आपको ढर्म है वो भरम है उसके सराब में हम है, illusion में है कि हमें लगता है कि वो सुर लग रहा है जबकि वो ऐसा है नहीं इसका sound और आपका sound mix होके आता है और आपको लगता है कि वो स्वर लग गया है आप तानपुरे पर लगाई है तो आपको लगेगा कि नहीं यार नहीं लग रहा है क्योंकि यहाँ पर वो support आधा हो जाता है आधा कि आप बिल्कुल कम सा ही हो जाता है क्वेंख इसमत्व दोई सोर लग रहे हैं साओर पर या फिर साओर मा या फिर नियोर साओर लगेंगे हैना कोई से भी मरहार्मोनियों आप पूरा-पूरा बजा लेते हैं तो एक खरच बराबर आजाता है हैं और तार भी बराबर मतलब वोई साबको लगते पंच आ गया सरवोपरी है है ना ये जो instruments हैं जो support कर रहे हैं ये नहीं है ना कि आपको भई हर्मनियम से नहीं गाना ची तानपुरे से गाना ची नहीं वो तो कहते हैं कि इन दौनों कोई अठाओ आप हैं किंग तो गला यहां है स्वर यहां है इन में नहीं है इनके सहारे नहीं रहना कि भई तानपुरा नहीं है तो हम कैसे गाएं हम तो बेसूरे हो जाएंगे हर्मनियम नहीं तो कैसे गाएं ने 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 रियाज और knowledge इस बल की होनी चाहिए कि इनके बगएर किसी भी instrument के बगएर आप गाएं गाई की सर्वो पर ही है है ना तो यह तो आप खैर जानते ही है पिता जी ने भी बताया यह मेरे बट मैं आज उस सवाल का जवाब दे रहा हूं कि इनका sound कम रहना चाहिए अब जैसे कि मैं गाके आपको दिखाता हूँ अब अगर और वो अच्छा भी लगेगा पता है जब आप सुनेंगे क्योंकि गाई की सामने तक पहुंच रही है ना कुछ ना किसी से बोलेंगे आपको मेरी आवाज आई ने रही है तो हमें इसको कितना रखना है आप देखिया sound सुनेगा कुछ ना किसी से अब इसमें आपको हलकी सी आवाज इसकी भी आरी और मेरी भी आरी जब म्यूजिक देना है तब अच्छी से बजाईए ना लेकिन जब गा रहे हैं तब इसका साउंड आप कम रखिए कुछ ना किसी से ताकि आपके आवाज में भी जो है पंच आएगा बोलेंगे और आपके जो हरकते हैं वो clear भी आएंगी आपको सुनाई देगी सामने वाले को भी और आपको कि वो हरकत आई भी के नहीं आई क्यों कई बार यह होता है वो हरकत नहीं आती है आप बजा बजा के गार है तो सामने वाले को भरम आपको भरम कि हाँ वो लग गई हरकत जबकि वो लगी नहीं क्योंकि आपकी गले से नहीं आई आपने तो बजा दी और वो उसका sound makes हो गया तो वो भी होता है जाहिर बात है य क्या हूं बोल रहा ही कुछ आवाज नहीं आ रहे हैं तो यह है कि कभी भी अपनी आदत जो है वो बिगाड़िये मत तानपुरे का साउंड उचा रखके हर्मनियम का साउंड उचा रखके आदत बिगाड़िये क्योंकि फिर आप गाने पाएंगे बिना सपोर्ट के इस चीज क्या है